सो Frds, अगर आप लोग भी झारखंड के bbmku यानी कि बिनोद बिहारी महतो कोयलांचल युनिवर्सिटी से ug, pg या फिर LLB कर रहे थे और वो कोर्स जो है आप लोग का complete हो गया है, अब आप लोग आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, जब आप लोग दूसरे कालेज में एडमिशन के लिए यानी कि नामांकन के लिए जाते होंगे तो वहाँ पे आपलोगो से migration certificate मांगा जाता होगा। तो ऐसे में घर बैठे migration certificate के लिए ऑनलाइन कैसे आवेदन करना है और पेमेंट कितना लगने वाला है, आज की इस वीडियो में step by Step आप लोग को बताने वाला हूं। तो वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहे हैं। साथ ही दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर ले। वीडियो पसंद आए या फिर हेल्पफुल हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो bbmku के इस ऑनलाइन एप्लीकेशन के पोर्टल पे आ जाना है। मैंने इस पोर्टल का लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, आप लोग क्लिक करके इस पोर्टल पे विजिट कर सकते हैं। पोर्टल में आने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कि आप लोग जो है अप्लाई ओरिजिनल degree के लिए कर सकते हैं, माइग्रेशन के लिए कर सकते हैं और आप लोग जो है करेक्शन भी कर सकते हैं। तो फिलहाल हम लोग को माइग्रेशन अप्लाई करना है, तो अप्लाई फॉर माइग्रेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग देखेंगे कि स्टूडेंट लॉगिन वाले पेज में आप लोग रिडायरेक्ट हो जाते हैं। यदि आप लोग यूजर आईडी और पासवर्ड पहले से क्रिएट करके रखें यानी कि बना के रखें तो यहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड इंटर कर लेंगे, उसके बाद कैप्चा को फिल कर लेंगे, देन लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। और जो लोग इसमें यूज़र आईडी नहीं बनाए हैं, फर्स्ट टाइम इसमें विजिट कर रहे हैं, तो यहाँ पे जो नीचे क्रिएट एन अकाउंट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग क्लिक करते हैं तो आप लोग के सामने जो है क्रिएट यूज़र का पेज खुल जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग अपने रजिस्ट्रेशन नंबर को फिल कर लेंगे। रजिस्ट्रेशन नंबर फिल करने के बाद यहाँ पे आप अपने फुल नेम को इंटर कर लेंगे। उसके बाद जो है एक अच्छा सा पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है, दोनों में सेम पासवर्ड को रखना है। एंड उसके बाद यहाँ पे ईमेल आईडी को फिल कर लेना है। अब यहाँ पे आप लोग मोबाइल नंबर को इंटर कर लेंगे, देन क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर लेंगे। क्रिएट अकाउंट पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो आप लोग का यहाँ पे इसमें रजिस्ट्रेशन हो जाता है, यानी कि आप लोग का यूज़र आईडी बन जाता है। तो मेरा यहाँ पे पहले से यूज़र आईडी बना हुआ है, तो हम यहाँ पे यूज़र आईडी और पासवर्ड को इंटर कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा को फिल कर लेते हैं। कैप्चा भर लेने के बाद यहाँ पे जो लॉगिन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस पर क्लिक कर लेना है। जब आप लोग लॉगिन हो जाते हैं तो यहाँ पे आप लोग का डैशबोर्ड खुल जाता है, जिसमें जो है आप लोग का नेम क्या है, आप लोग का मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, ये सब देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो देख रहे हैं अप्लाई फॉर माइग्रेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे कि आप लोग के सामने जो है एक दूसरा पेज आ जाता है। यहाँ पे आप लोग का रजिस्ट्रेशन नंबर जो है मेंटेन रहता है। अब आप लोग यहाँ पे कोर्स को सिलेक्ट कर लेंगे, यानी कि जिसमें जो है आप लोग का कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ हम पीजी मेरा कंप्लीट हुआ है तो हम पीजी को सिलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे एक पॉपअप आ जाता है, तो इस वाले पॉपअप को ओके कर लेना है। ओके करने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पर जो है आप लोग का नेम सारा डिटेल्स जो है देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो कॉलम नहीं फिल है यानी कि नहीं भरा हुआ है वो सबको यहाँ पे भर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे डिजायर यूनिवर्सिटी में आप अपने यूनिवर्सिटी के नेम को इंटर कर लेंगे। उसके बाद डिजायर स्टडी नेम में आप लोग एमएससी कर रहे थे, एमकॉम कर रहे थे या फिर एमए कर रहे थे, यहाँ पे स्टडी नेम को इंटर कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपने मोबाइल नंबर को इंटर कर लेंगे। मोबाइल नंबर भर लेने के बाद यहाँ पे रिक्वेस्ट टाइप में आप लोग अर्जेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं या फिर नॉर्मल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप लोग अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि डिलीवरी मोड यदि आप लोग अप्लाई कर लेते हैं तो आप लोग को जो है कहाँ से माइग्रेशन मिलेगा वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो है आपको यूनिवर्सिटी से प्रोवाइड किया जाएगा। तो अप्लाई करने के बाद सारे डॉक्यूमेंट्स को वहाँ पे जमा करना है। अब यहाँ पे एड्रेस में आप अपने एड्रेस को फिल कर लेंगे। आप लोग का एरिया का पिन कोड क्या है उसको इंटर कर लेना है, डिस्ट्रिक्ट का नेम क्या है उसको भरना है। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में आप अपने स्टेट के नेम को इंटर कर लेंगे। अब आप लोग यहाँ पे एग्जामिनेशन डिटेल्स को फिल करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट में आप लोग देख रहे होंगे नेम ऑफ एग्ज़ाम। तो आप लोगों ने लास्ट एग्ज़ाम कौन सा दिया था, पीजी का दिया था, तो यहाँ पे पीजी लिखेंगे। उसके बाद आप लोग का रोल नंबर क्या था, रोल नंबर यहाँ पे फिल कर लेना है। आप लोग का रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे इंटर कर लेना है। यहाँ पे कौन सा मंथ में आप लोग पास आउट हुए हैं उस मंथ को सिलेक्ट कर लेना है। ईयर कौन सा था उस ईयर को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। एंड रिजल्ट में यहाँ पे पास लिख देना है। अब यहाँ पे डिवीज़न पूछा जा रहा है तो डिवीज़न आप लोग फर्स्ट क्लास पास हुए हैं, सेकंड किए हैं या थर्ड किए हैं, यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कि कुछ डॉक्यूमेंट्स आप लोग को यहाँ पे अपलोड करने का रहता है। फर्स्ट में देख सकते हैं कि आप लोग को रजिस्ट्रेशन स्लिप यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद कॉलेज लिविंग सर्टिफिकेट क्या है उसको यहाँ पे अपलोड कर लेना है। उसके बाद लास्ट ईयर का जो है एडमिट कार्ड यहाँ पे अपलोड कर लेना है। एंड उसके बाद यहाँ पे मार्कशीट को अपलोड कर लेना है। सारा डॉक्यूमेंट्स जब अपलोड हो जाता है तो यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ पर जो है आप लोग का नेम हो गया, आप लोग का रोल नंबर क्या है, रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है, ये सब देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे जो पेमेंट स्टेटस में आप लोग को जो एक ऑप्शन मिल जाता है गो टू पे का, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने एक पॉपअप आ जाता है। तो यहाँ पे जो एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है सबमिट रिक्वेस्ट का, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करते हैं तो आप लोग जो है पेमेंट गेटवे पे रिडायरेक्ट हो जाते हैं। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि आप लोग को जो है migration certificate यदि अप्लाई करते हैं तो आप लोग को जो है पेमेंट साढ़े तीन सौ रुपये का करना होता है।
अब आप लोग यहाँ पे पेमेंट विथ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आप लोग को बहुत सारा पेमेंट करने का ऑप्शन मिल जाता है। तो हम यहाँ पे यूपीआई से पेमेंट करने वाले हैं, तो यहाँ पे हम यूपीआई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारा यूपीआई आ जाता है, जैसे भीम हो गया, फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, ये सब के माध्यम से जो है आप लोग यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे फ़ोनपे के द्वारा पेमेंट करने वाले हैं, तो फ़ोनपे वाले ऑप्शन पे टिक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे यूपीआई आईडी को इंटर कर लेना है। यूपीआई आईडी जैसे ही आप लोग इंटर कर लेते हैं, अब आप लोग कंफर्म पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। कंफर्म पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने एक पॉपअप आ जाता है, जिसमें जो देखेंगे आप लोग जो है यहाँ देखेंगे कि यहाँ टाइमिंग चलने लगता है। अब आप लोग के फ़ोनपे में या फिर गूगल पे में जो है आप लोग जिसका भी यूपीआई आईडी डाले होंगे उसमें एक नोटिफिकेशन गया होगा, जिसमें जो है आप लोग साढ़े तीन सौ रुपये जो पेमेंट करेंगे उसका एक मैसेज आया होगा। तो वहाँ से जो है आप लोग पे नाउ पे क्लिक कर देंगे। पे नाउ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है थोड़ा सा प्रोसेस को कंप्लीट होने देंगे। जैसे ही यहाँ पे प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है तो देखेंगे कि यहाँ पे आप लोग का पेमेंट सक्सेस हो जाता है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि पेमेंट स्टेटस में जो है अब यहाँ पे आप लोग का पेड दिखा रहा होगा। अब आप लोग यदि प्रिंट करना चाहते हैं तो यहाँ पे जो प्रिंट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इस प्रिंट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। अब आप लोग के सामने एक स्लिप जनरेट हो जाता है, तो इस वाले स्लिप को जो है प्रिंट कर लेना है और प्रिंट करने के बाद जो है यूनिवर्सिटी में जमा कर देना है। यूनिवर्सिटी में जमा करने के टाइम पे जो है आप लोग का जो डॉक्यूमेंट्स अटैच रहेगा वो एक आपका रजिस्ट्रेशन स्लिप रहेगा, लास्ट ईयर का एडमिट कार्ड हो गया, लास्ट ईयर का मार्कशीट हो गया, ये सब जो है आप लोग अटैच करके दे देंगे। यानी कि अप्लाई करने के टाइम पे आप लोगों ने जो जो डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करा वो सारे डॉक्यूमेंट्स को जो है अटैच कर लेना है। उसके बाद यूनिवर्सिटी में जमा कर देना है। यूनिवर्सिटी में जैसे ही आप लोग जमा करेंगे तो चार से पाँच दिन में आप लोग को वहाँ से migration certificate मिल जाता है। तो इस तरह से जो है आप लोग घर बैठे मोबाइल लैपटॉप से जो है आप लोग migration certificate के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो में आप लोग को पता चल गया होगा कि migration certificate के लिए किस तरह से ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। अब हम लोग मिलते हैं इसी तरह का न्यू वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।